नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल आपकी सखी पर आज की मेरी कविता सिवरात्री के तहवार पर लिखी हुई है सिवरात्री के तहवार में सीव और पार्वती का विवाह रचाया जाता है और उसे ही मैंने अपनी कविता में निरूपित करने का प्रियास किया है आसा है आप सभी को पसंद आएगे सुनिएगा आए हैं भूला व्याहर चाने गोडी मैया के वे मन को भाए सभी भक्त जन नाच गाएं हाँ जी हाँ सभी भक्त गन नाच गाएं ब्रम्हा विष्णो संग नारद जी आए सिव के बाराती बन के नाचे भूतो संग प्रेतो की टोली बारत में आगे बढ़ के नंदी पे बैठे सिव बने हैं भोला सभी भक्त जन उनको निहारे सभी भक्त जन उनको निहारे हाँ जी हाँ सभी भक्त जन नाच गाएं तन पे भसम मिग की है छाला कंठ में सर्प की माला भूत और पीसाच स्वामी कहते कैसा ये जामाता आया मैं नारानी जी देख मुर्चित हुई मैं नारानी देख मुर्चित हुई भैसे वो काप जाए हाँ जी हाँ भैसे वो काप जाए हाँ जी हाँ सभी भक्त जन नाच गाएं कुमल तरुनी है सुक मारी गोरी कैसे नी भेगी सिव से सोचे माता मैं नारानी मन ही मन बूले वो ये सब किस से जो है अगोरी समसान का वासी उससे पारवती ब्याहूं कैसे हाँ जी हाँ मैं ना मन ही मन सोचे मा की हालत पे बिंती करती गोरी मा जाके सिव से अपनी लीला दिखाओ भगवन रूप को बदलो फिर से मा की हालत पे बिंती करती गोरी मा जाके सिव से अपनी लीला दिखाओ भगवन रूप को बदलो फिर से मान की विंती लीला दिखाओ राज कुमर सी हाँ छबी वनाई जिसे देख मैं ना मुसकाई हाँ जी हाँ बेटी ब्याहने को आई सिव पार्वती की जोरी बन गई नाची थी श्रिष्टी सारी इस पावन दिन को ब्रत हैं करते सब कहते से सिव रात्री सिव पार्वती की जोरी बन गई नाची थी श्रिष्टी सारी इस पावन दिन को ब्रत हैं करते सब कहते इसे सिवरात्री जो भी सिवरात्री को मन सिह करते मन वान चित फल पाते हाँ जी हाँ मन वान चित फल पाते आए हैं भोला व्याहर चाने गौडी मैया के वे मन को भाए सभी भक्त गन नाचिगाए हाँ जी हाँ सभी भक्त गन नाचिगाए जै तिव संबू जै हो भोले ना धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुता भाए झाले दोगाए हाँ सभी जाचिगाए हाँ सभी भक्त गन्यवाद जी हाँ सभी का बहुता ठाचिग जी हाँ झाले पाते हाँ